नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीची दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक बहद ही महतोपूर्ण जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों अक्सर आप देखते हैं कि हमारी लाइफ में सबसे बड़ा प्रोब्लिम क्या होता है जब हमारे बाल ज लगता है यानि कि गिरने लगता है कई लोगों के बाल रुखे हो जाते हैं यानि कि तूटते हैं बहुत ज़्यादा जढने लगते हैं उनको प्रोब्लिम होती है नहीं समझ में आता है कि इसमें क्या करें और सही दवा क्या होगी इसके लिए तो आज हम इसी से जाते हैं, पॉलुुशन की वज़र से बाल खराब हो जाते हैं, हमारे सही देख रेख नहीं हो पाती है या फिर डेंडरफ बहुत ज्यादा हो जाते हैं बालों में तो भी प्रोब्लेम होती है healthy बाल जो भी होता है उसके लिए protein बहुत ज़रूरी होता है हमारे शरीर में क्योंकि बाल जो है protein उनको बहुत ज़्यादा मातरा में चाहिए होती है तो इसलिए आज हम आप सभी के लिए ये अश्रा धिलाए हैं इसमें आपको चाहिए होगा तोरई करना क्या है आपको विधि पे ध्यान दिजिए धंग से करना क्या आपको कि तोरई के छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं आपको बिना छिलका उतारे उसको केवल धोना ह पानी में आपको और उसको छोटे-छोटे टुकड़े में काट लेना है फिर इन टुकड़ों को आपको सुखा देना है जब ये अच्छे से सूख जाए अच्छे से इनको कुटिये और पेश्ट सा बना लीजिए यानि कि तब इसका चून बना लीजिए इस चून को आप नारियोल ओयल में मिला करके एक शीशी में बंद करके चार दिनों तक के लिए रख दीजिए शीशी में बंद किजिए चार दिन रहने दीजिए नारियोल का ओयल इतना डालना है कि उसमें ये आराम से जो चून आपने डाला वो भींग जाए गिला हो जाए इसके बाद आपको क्या करना है अपने सर में मालिश करनी है हर रोज मालिश करते वक्त ध्यान रखें कि आपको फिंगर से मालिश करनी है आपको बालों को ऐसे क्योंकि बेजान बाल है अगर आप ऐसे रगड़ेंगे हथेलियों से तो वो तूटने लगेंगे इसलिए आपको हलके हाथों से फिंगर से बालों की मालिश करनी है जिसकी वज़ा से बाल तूटेंगे नहीं और बहुत ही हेल्दी ग्लोविंग मजबूत होते जाएंगे कुछ एक दिनों तक क्यूंकि तोरई में विटामिन C, कार्बोहाइटरेट, प्रोटीन सारी ये उपलब्ध होती हैं जिनकी उसके लिए लेकिन इसके साथ साथ तोरई का आप सबजी के रूप में भी इस्तेमाल जरूर करें खाने में इस्तेमाल करेंगे तो इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं खास करके गर्मियों के मौसम में तो ये बेहधी फायदे मंद और लाफकारी सावित होता है आप सभी क लिए तोरई के फायदों से रिलेटेड अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और बेहधी महतोपून जानकारियों को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों